अस्सलाम वालेकुम भाई, एक ऐसा टूल जो कि आपकी AI detection बिल्कुल ख़त्म कर सकता है। AI detection मतलब अगर आप ChatGPT से आर्टिकल लिखवाते हो, आप बार्ड एआई से लिखवाते हो, आप सिम्पलेट से लिखवाते हो, आप किसी भी सॉफ्टवेयर से, किसी भी ऑनलाइन टूल से AI-generated आर्टिकल लिखते हो, तो ये टूल आपका प्लेजरिज्म 100% रिमूव करने वाला है। मज़े की बात, इस टूल में आप लोगों को बहुत सारे और टूल्स भी मिलते हैं जिसमें रिसर्च होगी आप लोगों की, कलर कन्वर्टर हो सकता है, वर्ड काउंटर हो सकता है, और इतनी सारी चीज़ें इन्होंने आप लोगों को प्रोवाइड की हैं कि आपको, मुझे नहीं लगता कोई भी AI detection tool इतना प्रोवाइड कर सकता है। बहुत अमेजिंग टूल है। अगर आप लोग अपना आर्टिकल लिखना चाहते हो, अपना आर्टिकल Adsense से अप्रूव करवाना चाहते हो, ब्लॉगर पे आर्टिकल लिखना चाहते हो, विक्स वेबसाइट पर लिखना चाहते हो, इवन कि आप लोग फाइवर की डिस्क्रिप्शन लिखना चाहते हो। बहुत सारे ऐसे लोग हैं यार फाइवर की डिस्क्रिप्शन लिखते हैं, ChatGPT से लिखवाते हैं, जब वो उसमें फाइवर में पेस्ट करते हैं तो वो फाइवर उनकी गिग को रिजेक्ट कर देते हैं क्योंकि वो AI detection हो जाती है उसमें। लेकिन ये टूल इतना एडवांस टूल है आप लोगों के लिए। मजे की बात यह है कि फ्री में भी ये बहुत अच्छा वर्क करता है। लाजमी नहीं है कि आप इनका प्रो वर्जन लें। अगर आपके पास बजट है तो आप बिल्कुल प्रो वर्जन की तरफ जा सकते हैं क्योंकि उसमें आप लोगों को और ज्यादा सहूलत मिलती है। लेकिन अगर आप फ्री में इसको यूज करना चाहते हैं तो इसमें आप लोगों को मिलेंगी 3 रिपोर्ट्स। अब वो कौन सा टूल है, आपने कैसे यूज करना है, अकाउंट कैसे बनाना है और इसमें आप लोगों को क्या-क्या चीजें मिलती हैं, कौन-कौन सा टूल मिलते हैं, सारी चीजें मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। स्क्रीन की तरफ चलते हैं और ये एक्साइटिंग टूल को एक्सप्लोर करते हैं कि ये कैसे वर्क करता है, क्या ये वाकई प्लेजरिज्म फ्री आर्टिकल राइट करके दे सकता है या फिर नहीं। स्क्रीन की तरफ चलते हैं और ये प्रोसेस शुरू करते हैं। तो यार जिस टूल की मैं आपसे बात कर रहा था वो है AI detector pro. मैंने इसकी अनलिमिटेड सब्सक्रिप्शन ले लिया है यार क्योंकि मुझे ये टूल बहुत ज्यादा पसंद आया। अभी मैं आपको बताता हूँ इसकी खासियत क्या है और अगर मैंने इन्वेस्ट किया है तो इसका मतलब आप भी, लेकिन आपने घबराना नहीं है, आप फ्री ऑफ कॉस्ट भी इसके साथ बहुत अच्छा वर्क कर सकते हो। अभी बताता हूँ कैसे। ये देखें यहाँ पर एक आर्टिकल है जो कि AI डिटेक्टेड है। दो आर्टिकल मैंने इसे राइट किए हैं जो कि ह्यूमन रिटर्न है, मतलब कि इसने डिटेक्ट कर लिया एक आर्टिकल के जो आर्टिकल तुमने लिखा है वो AI generated है, इसको आप कन्वर्ट कर सकते हैं ह्यूमन रिटर्न में। अभी आपको वो भी करके दिखाता हूँ, पहले आपको एक लाइव एक्सपेरिमेंट दिखाता हूँ। जैसे कि देखें ये मेरे पास ChatGPT ओपन है, मैंने इसमें एक आर्टिकल लिखा आपकी भाई Adsense अप्रूवल नहीं मिल रही आपको AI आर्टिकल डिटेक्शन की वजह से, तो आपने यहाँ पर क्या करना है, जैसे कि मैं ChatGPT को लिखता हूँ कैन कैट, अब देखिए मैंने इसको command the can cat eat chocolate write article for this. मैंने इसको लिखा भाई अब आपकी जो है कैट से रिलेटेड, पेट से रिलेटेड किसी भी निश में वेबसाइट है, आप उस पर आर्टिकल लिखवाते हैं ChatGPT से, तो वो क्या होता है आपको Adsense की अप्रूवल नहीं मिलती। तो अभी बताता हूँ आपको Adsense की अप्रूवल कैसे मिल सकती है। आप ब्लॉगर पर आर्टिकल पब्लिश करो, इवन कि आप यहाँ पर फाइवर के डिस्क्रिप्शन लिखवा सकते हो, किसी भी चीज़ को यहाँ पर आप लिख सकते हो। जस्ट एक इस टूल की वजह से बहुत काम आसान आपका हो सकता है। अभी आप लोगों ने देखना है कैसे। देखें ये आर्टिकल है, मैंने सिंपली यहाँ से इसको यहाँ तक किया कॉपी। मैं अपने टूल में जाता हूँ, टूल में जाने के बाद जिसका नाम है AI detector pro, आपको मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा ताकि आप इस पर ईजिली एक्सेस कर सकें। ऑफिशियल टूल है इनका। यहाँ पर आप आएँ और ये लिखा हुआ न्यू रिपोर्ट, आपने सिंपली इस न्यू रिपोर्ट पर क्लिक करना है। न्यू रिपोर्ट पर क्लिक करने के बाद सिंपली देखें यहाँ पर जो भी आर्टिकल था ChatGPT से लिखवाया हुआ मैंने सारा यहाँ पर पेस्ट कर दिया। मैं थोड़ा सा आपको इसको लार्ज करके दिखा देता हूँ। ये देखिए मेरा कंप्लीट आर्टिकल यहाँ पे आ चुका है। इसी तरह से ये फ्री ऑफ कॉस्ट भी वर्क करेगा, लेकिन इनके और भी टूल्स हैं जो कि मैं आपको अभी दिखाऊंगा कि वो क्या वर्क करते हैं, लेकिन पहले हम इस चीज़ को देखते हैं।
यहाँ पर देखें सिंपली मैंने इसको यहाँ पर लिखा और मैं एनालाइज पर कर दूंगा क्लिक। जैसे ही मैंने एनालाइज पर क्लिक किया, इसने स्कैन करना शुरू कर दिया और मुझे बता दिया भाई ये जो आर्टिकल तुम लिख के लाए हो ना बड़ी आसानी से, ये जो है AI रिटर्न है। मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ये मुझे बताएगा कहाँ कहाँ AI का यूज़ हुआ है, कौन कौन से वर्ड बहुत ज़्यादा यूज़ हुए हैं इंटरनेट पर। ये सारा, ये देखें, ये जो भी रेड है, जो भी येलो है, ये सारा प्लेजरिज्म है भाई। ये देखें, ये बता रहा है कि this paragraph है clear signs of being written by AI। ये जो रेड साइन है ये सारे शो कर रहे हैं कि ये सब कुछ AI से लिखा हुआ है, लेकिन आपने घबराना नहीं है। ये लिखा हुआ button open with AI eraser, just इस एक टूल पर क्लिक करने से, इस बटन पर क्लिक करने के सब कुछ रिमूव हो सकता है। दिखाता हूँ कैसे। देखें ये जो चीज़ें मैंने लिख लिया भाई, मैंने क्लिक कर लिया ओपन विद AI इरेजर, ये, ये क्या लिखा हुआ है अभी तक, AI detected, keep editing. यहाँ से आपने इस पैराग्राफ को कंप्लीट करना है सिलेक्ट, जिस चीज़ का भी आपने प्लेजरिज्म रिमूव करना है, इवन को फाइवर डिस्क्रिप्शन हो या फिर कोई भी चीज़ हो, या फिर इवन के प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन ही क्यों ना हो। यहाँ पर देखें मैंने इधर से क्लिक किया, यहाँ पर सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपके पास ऑप्शन है, यहाँ पर लिखा हुआ है लेस ह्यूमन, ये है मोर ह्यूमन, आपने इस पर ही क्लिक रखने देना है। और ये लिखा हुआ सजेस्ट पैराग्राफ रीराइट, आपने सिंपली इस पर करना है क्लिक। कुछ ही सेकंड का वक्त लेगा और यहाँ पर ये आपको उसके अल्टरनेटिव राइट करके दे देगा। ये देखें मैं यहाँ से इसको करता हूँ कॉपी, कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पर आता हूँ, मैंने इसको कर दिया पेस्ट एंड दैट्स इट. ये देखें ये सारा जा चुका है यार। दोबारा से मैं इस वाले पैराग्राफ को सिलेक्ट करता हूँ, दोबारा मैं नीचे जाऊँगा, यहाँ पर मैं सजेस्ट पैराग्राफ रीराइट पर क्लिक करूँगा, ये मुझे दोबारा से इससे रिलेटेड भी राइट करके दे देगा। हम अभी इसका प्लेजरिज्म चेक भी करेंगे, क्या ये 100% प्लेजरिज्म फ्री आता है या फिर नहीं है। देखें ये वाला पैराग्राफ मैंने लिया एंड दैट्स इट. मैं इसको सिंपली यहाँ से यहाँ तक पेस्ट कर दूंगा। ये मेरा कंप्लीट हो चुका है। अभी तक AI डिटेक्टेड लिखा हुआ है ना, कोई मसला नहीं है। सिंपली आपने कंट्रोल ए करना है। मैंने इसको दोबारा से कंट्रोल ए करके कॉपी किया, वापस मैं अपने डैशबोर्ड में जाऊंगा एंड यहाँ पर न्यू रिपोर्ट पर क्लिक करूंगा। यहाँ पर दोबारा मैंने वही टेक्स्ट पेस्ट किया, एनालाइज पर क्लिक करूंगा। अब देखते हैं क्या इसमें से प्लेजरिज्म रिमूव हुआ। भाई सिर्फ 2% प्लेजरिज्म रह गया है, जो कि कॉमन बात है, लेकिन ये 100% भी हो सकता है अगर आप इसमें मजीद एडिटिंग करें। लेकिन ये देखें human, this content appears to have been written by a human, मतलब ये ऑल इन वन टूल है। इसने आपका डिटेक्ट भी किया, आपको प्लेजरिज्म फ्री राइट करके भी दिया और बिल्कुल एक्यूरेट वर्ड के साथ। वैसे तो फ्री टूल्स आपको बहुत सारे मिल जाएंगे जो कि एक्यूरेट राइट करके नहीं देते, प्लेजरिज्म ज़रूर रिमूव कर देते हैं लेकिन वो एक्यूरेट राइट करके नहीं देते। लेकिन इसने देखें एक्यूरेट राइट करके दिया है। यहाँ पर आप व्यू पर क्लिक करेंगे तो आपके पास ये आर्टिकल आपका आ जाएगा, आप इसको जहाँ चाहे यूज़ कर सकते हैं और Adsense की अप्रूवल चुटकियों में ले सकते हैं। इसके साथ साथ और भी टूल्स मैं आपको दिखाता हूँ। एक और मज़े की चीज़ जो इसमें मुझे लगी, जैसे कि भाई ये वेबसाइट है कैन कैट ईट टैंगो, सिंपल से मैंने एक आर्टिकल लिया। अब ये वाला आर्टिकल है ना, ये जो है वो इस वेबसाइट पर लिखा हुआ है। सिंपली मैंने इस वेबसाइट को ओपन कर लिया। अभी दिखाता हूँ आपके साथ होने क्या वाला है, यहाँ पर क्या करता है ये टूल, कितना अमेजिंग है। ये देखें ये वाला आर्टिकल मुझे समझ आ रहा है ना, मैंने सिंपली क्या किया, यहाँ से इसके लिंक को मैंने कॉपी किया। कॉपी करने के बाद यहाँ पर मैंने इस पर गेट फ्रॉम यूआरएल पर क्लिक किया और यहाँ पर मैंने कंट्रोल वी कर दिया। ये देखें यहाँ पर जस्ट उस आर्टिकल के आर्टिकल का लिंक मैंने पेस्ट किया और एनालाइज पर क्लिक कर दिया। भाई टॉपिक फाइंड करने की ज़रूरत नहीं है, कीवर्ड शफलिंग की ज़रूरत नहीं है, किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। जस्ट आपने क्या करना है, किसी भी वेबसाइट को टारगेट करके उसका यूआरएल कॉपी करना है और AI detection में कर देना है पेस्ट। जैसे ही आप पेस्ट करेंगे यहाँ पर यह आपको कह रहा है कि भाई ये आर्टिकल आ गया, ये आर्टिकल ह्यूमन रिटर्न है। जैसे कि इस वेबसाइट ने लिखा हुआ है, ये यहाँ पर सारा आर्टिकल वही वाला ले आया जो कि इस वेबसाइट पर लिखा हुआ है। अब हमें क्या करना है, आपने यहाँ पर ओपन विद AI इरेजर पर करना है क्लिक। अब इस आर्टिकल को हम दोबारा से रिफ्रेश करने वाले हैं। जी हाँ बिल्कुल, ये देखिए मैंने इधर से यहाँ तक इसको सिलेक्ट किया क्योंकि मुझे सब कुछ चेंज करना है ना यार। इस पैराग्राफ को मैंने सेलेक्ट किया, यहाँ पर आऊँगा मैं करूँगा सजेस्ट पैराग्राफ रीराइट, जस्ट इस पर मैंने क्लिक किया। अब यहाँ पर जो मेरे पास पैराग्राफ्स आएंगे, इन पैराग्राफ को मैं सिंपली यहाँ से करूँगा कॉपी। कॉपी करने के बाद यहाँ पर कर दूंगा पेस्ट एंड दैट्स इट यार। अब ये मेरा कंटेंट बनता जाएगा। कीवर्ड रिसर्च किसी और ने की, ये देखें यहाँ पर सब कुछ आर्टिकल लिखा किसी और ने, लेकिन जस्ट हम उसको रिफ्रेश कर रहे हैं, हम उनकी मेहनत को अपने ऊपर भी अप्लाई कर रहे हैं और ताकि उनको सवाब पहुंचेगा इस चीज़ का। लेकिन आप बहुत अच्छा वर्क इससे कर सकते हो। इसी तरह से सारे आपने पैराग्राफ्स को जो है वो रीराइट कर देना है। सिलेक्ट ऑल करने के बाद आप अपने अकाउंट में जाएंगे, जहाँ भी आपकी वेबसाइट है, वर्डप्रेस पे, ब्लॉगर पे, जहाँ भी आप इस आर्टिकल को पेस्ट कर देंगे और ये अब आपका कंसिडर होगा आर्टिकल, सिर्फ एक इस टूल की वजह से। दोबारा मैं आपको बताता हूँ। अब हम चलते हैं इनके दूसरे टूल्स की तरफ, फिर हम उसमें देखेंगे जो हमने पहले आर्टिकल को जो रीराइट किया है उसमें देखेंगे दूसरी वेबसाइट पर क्या उस पर प्लेजरिज्म आता है या नहीं। यहाँ पर आने के बाद आपको टूल्स के ऑप्शन मिल जाएगी। यहाँ पे आपके पास रिसर्च टूल मिलेंगे। ये देखें एसएसएल चेकर, जैसे ही आप एसएसएल चेकर पर क्लिक करेंगे किसी भी वेबसाइट में अगर एसएसएल सर्टिफिकेट नहीं है तो वो यहाँ पर बताएगा आपको कि भाई इस वेबसाइट में जो है ना एसएसएल नहीं है। एसएसएल सर्टिफिकेट के अलावा आपको डोमेन आईपी लुकर भी मिलता है और वेबसाइट स्टेटस चेकर भी मिलता है। जैसे ही आप वेबसाइट स्टेटस चेकर पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपने जस्ट डोमेन एड्रेस लिखना है। जैसे कि मैं ये लिख देता हूँ, इसको मैं चेक के बटन पर क्लिक करूंगा। ये देखिए आपको सारा डेटा बता देगा कि ये वेबसाइट जो है वर्डप्रेस पे बनी हुई है, इसका यूआरएल ये है। यहाँ पर ये देखें इसका कोड बता दिया, इसका लोड टाइम क्या है 0.85 सेकंड है, सारी चीज़ें इसमें आपको बता रहा है। क्योंकि जबकि ये है खुद टूल किसका प्लेजरिज्म चेक करने का, लेकिन ये कितनी सारी फैसिलिटीज आप लोगों को प्रोवाइड कर रहा है। यहाँ पे आप लोगों को देखें जेएस मिनीफायर, मतलब आप अपने सीएसएस की फाइल को मिनीफायर कर सकते हैं, एचटीएमएल की फाइल को मिनीफायर कर सकते हैं, क्यूआर कोड जनरेट कर सकते हैं इस वेबसाइट से। यहाँ पर जस्ट आपने कोई कंटेंट लिखना है, जैसे कि मैंने कंटेंट लिखा, यहाँ पर आपने साइज लिख दिया, यहाँ पर आप जनरेट के बटन पर क्लिक करेंगे, ये आपको एक क्यूआर कोड जनरेट करके दे देगा। और हम टूल्स पर चलते हैं, इसके पासवर्ड जनरेटर आपको नहीं समझ आ रहा आपने पासवर्ड कौन सा रखना है, सिंपली आपने पासवर्ड जनरेटर पर क्लिक करना है, ये आपको पासवर्ड जनरेट करके दे देगा 6 डिजिट का, इधर उधर जो भी आपके पास है, ताकि आपको बार बार अप्लाई करने की जरूरत ना पड़े। आपको बहुत सारी प्रॉब्लम आती होंगी, बहुत सारी वेबसाइट्स ऐसी होंगी जिसमें आपको प्रॉब्लम फेस होती होगी कि हम पासवर्ड क्या लिखें, तो यहाँ पर आप इस पासवर्ड जनरेटर से अपना पासवर्ड भी लिखवा सकते हैं। यहाँ पर आपको टेक्स्ट जनरेटर भी मिलता है, आपको टेक्स्ट क्लीनर भी मिलता है, वर्ड डेंसिटी काउंटर भी मिलता है। जैसे कि आप इस पर क्लिक करेंगे, मैं यहाँ पर इसको पेस्ट करता हूँ, काउंट पर करूँगा क्लिक एंड that's it, जिसने मुझे बता दिया टू वर्ड 24 टाइम यूज़ हुआ है, योर जो है वो 24 टाइम, मैंगो 18 टाइम, ये सब कुछ इसने डेटा बता दिया कि भाई क्या क्या इसमें यूज़ हो रहा है, सारी डेंसिटी। इसका ये फ़ायदा हुआ कि आप कीवर्ड डेंसिटी भी इससे चेक कर सकते हैं। बहुत अमेजिंग टूल है यार, मैं आप लोगों को प्रेफर करूँगा कि अभी के अभी आप इस टू-, इस टूल को लाजमी ट्राई करें, क्योंकि ये आगे जाके और ज़्यादा अपने प्राइस वगैरह ना बढ़ा दें और उसके बाद ये फ्री वर्जन अपना ख़त्म ना कर दे, तो मैं आपको प्रेफर करूँगा अभी के अभी इसको अप्लाई करें यार। यार ये वाला हमारा आर्टिकल था जो कि हमने इससे रिफ्रेश किया था। अब हम क्या करेंगे, इस आर्टिकल को मैंने सिंपली यहाँ से कॉपी किया। अब हम किसी और वेबसाइट पर चलते हैं, जस्ट रैंडम यहाँ पर सर्च करते हैं प्लेजरिज्म चेकर। तो यहाँ पे हम देखते हैं क्या वाकई हमारा प्लेजरिज्म रिमूव हो चुका है, क्योंकि ये वेबसाइट तो हमें बता रही है। अब अगर इस वेबसाइट ने भी बता दिया तो इसका मतलब सारी वेबसाइट इसको प्लेजरिज्म फ्री ही कंसिडर करेंगी और हमारा आर्टिकल 100% अप्रूव हो सकता है। वैसे मुझे उम्मीद है इस पर कोई भी प्लेजरिज्म नहीं आने वाला। सिंपली मैंने यहाँ पर क्लिक किया, चेक प्लेजरिज्म पर क्लिक करता हूँ। अब देखें यार ये वेबसाइट बहुत ज़्यादा स्लो है, इसलिए मैं आपको ये प्रेफर कर रहा हूँ। इसमें सब चीज़ें आप लोगों को आपके मतलब की ही मिल रही हैं। भाई अभी तक 2 से 3 मिनट गुजर चुके हैं, लेकिन अभी तक इसने डिटेक्ट करके नहीं बताया, बहुत ज़्यादा स्लो है। जबकि इस वेबसाइट ने चंद ही सेकंड में बता दिया था कि इसमें कितना प्लेजरिज्म है, और बल्कि रिमूव भी हमें सेकंड में कर दिया। जितनी देर में ये चेक कर रहा है इतनी देर में हमने पूरा आर्टिकल रिफ्रेश कर लिया था। लेकिन हम ट्राई करते हैं, चेक करते हैं ये कितना हमें बताता है। अभी तक देखें 46% यूनिक आया है आर्टिकल हमारा। इसका मतलब यही है कि मुझे यकीन है ये 100% हमारी यूनिक ही बताएगा, क्योंकि हमने लिखा ही इस तरह से। भाई ये देखें 93% हमारा आर्टिकल यूनिक आया, जस्ट 7% प्लेजरिज्म आया, जो कि एक कॉमन बात है, इतना ज़्यादा नहीं है। जस्ट ये वाली लाइन है, इसको भी हम दोबारा इस वेबसाइट में जाकर रिफ्रेश कर सकते हैं। लेकिन 93% हमारा आर्टिकल जो है वो यूनिक है, हम इसको ईजिली गूगल में यूज़ कर सकते हैं और हमें Adsense की अप्रूवल ईजिली मिल सकती है। यार मुझे उम्मीद है ये वीडियो भी आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर इस तरह की मजीद वीडियोस आप लोग देखना चाहते हैं तो Zoraintech चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन भी लाजमी प्रेस कर दिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। मिलते हैं अगली वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।